Hello friends, welcome to my channel in our gardening experience में। फ्रेंड्स, तो hanging बास्केट के लिए सबसे बेस्ट Plant है Wandering jew। इसका जो कलर पैटर्न होता है, स्ट्रिप लाइक स्ट्रक्चर है इसका, और पर्पल कलर और वाइट कलर का कॉम्बिनेशन बहुत ही खूबसूरत लगता है। इसकी जो कटिंग है, बहुत छोटी कटिंग भी चल जाती है और बहुत जल्दी ग्रो कर जाती है। ये देखिए कितना ब्यूटीफुल लगता है। ये पीछे से इसका कलर थोड़ा सा डार्क होता है पर्पल, और लगभग तीन महीने में ये पूरा बास्केट भर जाता है। फ्रेंड्स, इसके पॉटिंग मिक्स में गार्डनिंग सॉइल जो होती है उसके साथ थोड़ी सी मात्रा में कोकोपीट और उसके साथ ही वर्मी कंपोस्ट या फिर इसको ज़्यादा पसंद है वो है गोबर खाद, तो वो अगर हमने पहले से ही मिक्स करके डाल दी तो इसका जो प्रोपोगेशन है वो भी बहुत जल्दी हो जाता है और इसकी जो ग्रोथ है लगभग पंद्रह दिनों में दिखाई देती है। अगर हमने आज कटिंग लगा दी और पंद्रह दिनों के बाद देखा तो वो कटिंग पहचान में भी नहीं आती, इतनी ग्रो कर जाती है। और एक ख़ास बात है फ्रेंड्स, ज़्यादा मात्रा में अगर इसके सॉइल में कोकोपीट मिक्स हो गया तो इसकी रूट फॉर्म जल्दी से नहीं होती, इसलिए इसे ज़्यादा कोकोपीट वाली सॉइल पसंद नहीं है। और वाटरिंग का ये है कि वाटरिंग इसको डेली करनी नहीं है फ्रेंड्स। अगर हम इसे डेली वाटरिंग करेंगे तो इसकी ग्रोथ भी रुक जाती है और रूट भी फॉर्म नहीं होती, और जो भी रूट फॉर्म हो गई है तो वो जल्दी से गल जाती है। तो इसलिए अभी विंटर सीज़न में भी तीन या चार दिनों में इसे वाटरिंग किया तो बहुत अच्छी ग्रोथ ये दिखाता है। अभी ये देखिए नीचे के ब्रांचेस जो है लटक रहे हैं। अब नीचे अगर हमें इसे, इस Plant को बुशी बनाना है तो नीचे के जो ब्रांचेस है उससे अगर कट कर दिया तो ऊपर वाले हर नोड्यूल से इसे ब्रांचेस, न्यू न्यू ब्रांचेस आएगी और ये ज़्यादा बुशी बन जाएगा। अगर यहाँ से मैंने कटिंग निकाल दी तो ऊपर से और दो चार ब्रांचेस निकल आएगी। देखिए इसकी छोटी सी कटिंग ये अगर मैंने लगा दी मिट्टी में तो पाँच दिनों में इसकी रूट फॉर्म हो जाती है। फ्रेंड्स, अगर हम इसकी कटिंग लगाते भी है तो ऐसी जगह पे इसे प्रोपोगेट कर देंगे कि जहाँ पे डायरेक्टली सनलाइट ना आती हो। इसे डायरेक्ट धूप पसंद नहीं है और इसे शेड और सेमी शेड वाली जगह बहुत पसंद है। या तो फिर सुबह की एक घंटे की धूप आए या शाम की एक घंटे की धूप आए, जहाँ पे भी ये रखा हो लगभग एक से दो घंटे की धूप ये बर्दाश्त कर सकता है। ग्रोथ के लिए भी इसके अच्छा है और शेड में भी बहुत अच्छी तरह से ग्रो करता है।
तो फ्रेंड्स, hanging बास्केट के लिए ये खूबसूरत पौधा है ही, उसके साथ ही मल्चिंग के लिए भी ये यूज़ किया जा सकता है। जैसे कि समर सीज़न में बहुत हॉटनेस होता है एयर में, तो हमारे प्लांट के नीचे उनकी रूट को कूलनेस देने के लिए इसे मल्चिंग की तरह यूज़ किया जा सकता है। ये तो वैसे ही किसी बड़े प्लांट के नीचे बहुत अच्छी तरह से ग्रो करता है। तो दो काम हमारे एक साथ ही हो जाएँगे, मल्चिंग भी हो जाएगी और इसकी ग्रोथ जो है वो भी हो जाएगी। और ये हमारे पास टिका भी रहेगा पूरे समर सीज़न में। उसके बाद ये बारिश में बहुत अच्छी तरह से ग्रो करता है। ये देखिए, ऐसे मल्चिंग के लिए जो भी हमारे पॉट है, जैसे गुलाब का प्लांट हो या तो फिर एरिका पाम है, सॉन्ग ऑफ इंडिया है, क्रोटॉन है, उसके पॉट में समर सीज़न में मार्च या अप्रैल में अगर हमने इसकी कटिंग लगा दी तो मल्चिंग का काम बहुत बेस्ट हो जाएगा। रूट जो पौधे की होती है वो बची रहेंगी, ठंडी रहेंगी और इसकी भी ग्रोथ होती रहेगी। तो फ्रेंड्स, बस यही टिप्स है Wandering jew को खूबसूरत बनाने के लिए, ग्रो करने के लिए। पहले तो है इसे वाटरिंग की बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, तीन या चार दिनों में वाटरिंग करें, मिट्टी चेक के करें और उसके साथ ही इसे बुशी बनाने के लिए इसकी पिंचिंग बहुत ज़रूरी है। पिंचिंग से नए नए प्लांट भी हम बना सकते हैं और प्लांट भी बहुत ज़्यादा बुशी बन जाएगा। और उसके साथ ही फर्टिलाइज़र उसके लिए ज़्यादा ज़रूरी नहीं है, महीने में एक बार भी दिया तो भी चलता है। मिट्टी में पहले से ही मिलाया वो तो बहुत ज़्यादा बेस्ट है। और शेड, सेमी शेड इसे बहुत पसंद है, डायरेक्टली धूप में इसे नहीं रखना है। फ्रेंड्स, वीडियो अगर इन्फॉर्मेटिव लगा हो Wandering jew Plant के लिए तो सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और thank you for watching friends. Bye bye and happy gardening.